हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल diploma classes में। तो इस वीडियो में हम mechanical engineering 5th semester sbte bihar board और subject environmental and pollution control का जो क्वेश्चन आपके सेमेस्टर एग्जाम में पूछा गया है उसका आंसर को बताने वाले हैं। तो अगर आप लोग भी sbte bihar board 5th semester के स्टूडेंट हैं, ब्रांच मैकेनिकल, तो यह वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है और आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा ताकि आपको मालूम हो सके कि आपके सेमेस्टर एग्जाम में ईपीसी यानी environmental and pollution control से कैसा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं यह sbte bihar board का ऑफिशियल question paper है। तो आप लोग का फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, which of the following is a possible producer in an ecosystem. और आप लोग इस क्वेश्चन को नीचे हिंदी में देख सकते हैं। तो चलिए हिंदी में आपको समझा देते हैं। निम्न में से कौन सा पारिस्थितिकी तंत्र में संभावित उत्पादक है? तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, तो ये क्या है? Plants and some bacteria capable of producing their own food. ठीक है, यानी क्वेश्चन नंबर एक का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं हम दूसरा क्वेश्चन को। दूसरा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था, a food web consist of, यानी खाद्य वेब में शामिल होते हैं। तो क्या क्या होते हैं? इंटरलॉकिंग फूड चेन। ठीक है, यानी क्वेश्चन नंबर टू का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए अब देख लेते हैं तीसरा क्वेश्चन कि आपके एग्जाम में क्या क्वेश्चन पूछा गया था। The largest reservoir of nitrogen in our planet is, तो क्या इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा? एटमोस्फेयर। और आप लोग इस क्वेश्चन को नीचे हिंदी में देख सकते हैं। नाइट्रोजन का सबसे बड़ा भंडार हमारे पृथ्वी पर क्या है? तो क्या है? वायुमंडल है। चौथा नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, which of the following is a secondary air pollutant. तो क्या है? जो ओजोन होता है सेकेंडरी एयर पॉल्यूटेंट होता है। ठीक है, तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे subscribe कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा लें ताकि आने वाले वीडियो का अपडेट आपके पास जाती रहे। अब चलिए देख लिया अपने पांचवा क्वेश्चन को। तो पांचवा क्वेश्चन पूछा गया था, Which of the following air pollution control device is suitable for removing the finest dust from the air? तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिसिपेटर। ठीक है, यानी क्वेश्चन नंबर पांचवा का आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अब चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छठा को। क्वेश्चन नंबर छह आपसे पूछा गया है, air pollution from automobile can be controlled by fitting. और आप लोग इस क्वेश्चन को नीचे हिंदी में समझ सकते हैं, निम्न में से किसको लगाने से ऑटोमोबाइल का वायु प्रदूषण नियंत्रित किया जा सकता है? तो किसके द्वारा? कैटालिटिक कन्वर्टर के द्वारा जो है प्रदूषण को नियंत्रित किया जा सकता है। किसका? ऑटोमोबाइल का। तो यानी आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। आपसे सातवां क्वेश्चन पूछा गया था, what is the maximum allowable concentration of fluoride in drinking water? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा one point seven five milligram per litre. Next question पूछा गया है बी ओ डी इज, तो बी ओ डी का फुल फॉर्म होता है बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। ठीक है, और इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑल ऑफ द एबव, यानी इनमें से सभी हो जाएगा, क्योंकि जो सी ओ डी होता है यानी केमिकल ऑक्सीजन डिमांड हमेशा कम होता है, बी ओ डी से भी सही है। और यहाँ पे बी ओ डी का फुल फॉर्म है और यहाँ पे बी ओ डी का डिफिनीशन को बता दिया गया है, यानी इनमें से सभी सही है। चलिए देख लेते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, which of the following is not marine pollutant? तो क्या है? डिजॉल्व्ड ऑक्सीजन जो है मारिन पॉल्यूटेंट के अंदर नहीं आता है। और आप लोग इस क्वेश्चन को यहाँ हिंदी में भी देख सकते हैं, निम्न में कौन सामुद्रिक प्रदूषक नहीं है? तो कौन है? घुलनशील ऑक्सीजन। दसवां नंबर क्वेश्चन है, और इस क्वेश्चन को लगातार आपके एग्जाम में तीन बार पूछा जा चुका है, तो अब की बार भी पूछने का चांस बनता है। नॉइज, यानी नॉइज क्या है? तो नॉइज एक प्रकार से अनवांटेड साउंड है, यानी क्वेश्चन नंबर दसवां का आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, और आप लोग उस क्वेश्चन का यहाँ हिंदी में भी देख सकते हैं। शोर क्या है? तो क्या है? अवांछित आवाज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a like likely characteristics of hazardous waste. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एनी ऑफ द अबव। ठीक है, option D is correct answer. Next question है, high level radioactive waste can be managed in which of the following ways. तो कैसे? कंपोजिटिंग के द्वारा जो है इसको हम लोग मैनेज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, biomedical waste may be disposed of by. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी ऑप्शन ए और बी दोनों सही है और सी है बोथ ए और बी। और आप लोग इस क्वेश्चन को है यहाँ हिंदी में भी देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the primary cause of acid rain around the world is. तो क्या है? प्राइमरी जो कारण है सल्फर डाइऑक्साइड है। ठीक है, और आप लोग उस क्वेश्चन को यहाँ हिंदी में देख सकते हैं, अम्ल वर्षा का प्रमुख कारण क्या है? तो क्या है? सल्फर डाइऑक्साइड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और इस क्वेश्चन को भी आपके एग्जाम में लगातार दो बार पूछा जा चुका है। तो क्वेश्चन क्या है? Ozone layer is present in, यानी ओजोन परत किसमें उपस्थित है? तो जो आपका ओजोन परत है स्ट्रेटोस्फीयर में उपस्थित है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not a green house gas. तो क्या है? जो ऑक्सीजन है आपका ग्रीन हाउस गैस नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल वार्मिंग कुड इफेक्ट, यानी विश्व तापमान प्रभावित है, प्रभावित कर सकता है। तो क्या? ऑल ऑफ एबव, यानी climate, food production, melting of glacier, यानी सभी का सभी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है आपसे, which of the following chemical cause water pollution, यानी निम्न में से कौन सा रसायन जल प्रदूषण उत्पन्न करता है? तो कौन है? आर्सेनिक है, कॉपर है, जिंक है, यानी all of the above correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, The pollution standard index scale has span from, तो कहाँ से कहाँ तक? जीरो से पाँच सौ तक आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है आपसे, पाँच जून इज सेलिब्रेटेड एज, यानी पाँच जून को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो जो पाँच जून है उसको वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे के खुशी में मनाया जाता है। तो आई होप video आपको अच्छा लगा तो उसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें।